एक छोटे से गाव में जो घने जंगल से गिरा हुआ था एक प्यारी सी बच्ची रहती थी जिसका नाम था आन्या उसके पास एक प्यारी सी बिल्ली थी जिसका नाम था मिमी मिमी का फर नर्म और सफेद था और उसकी आंखे नीली थी एक दिन दोपहर को जब आन्या जंगल क करके आप भी बायरल हो सकते हो लेकिन इस तरह के एनिमेशन स्टोरी आप लोग कहां से लेंगे और किस तरह से इसको जनेरेट करेंगे यही आज आप लोगो सिखाऊंगा एकदम आसानी तरीके से आप लोगो सिखाऊंगा एक इमेज को वीडियो में कनबर्ट करके कैसे एनिम करना स्टाट करोगे तो आप लोग वीडियो जनेट नहीं कर पाऊगे मैं गरांटी के साथ क्याता हूँ कि आप लोग वीडियो जनेट नहीं कर पाऊगे आप लोग को पहले पूरा वीडियो देखना होगा फिर आप लोग एडिंग करना तब जाके आप लोग वीडियो जने और बहुत पेसा भी कमा रहा है और आप भी इस तरह का animation story आपलोट करके कुछी समय में कुछ दिन में ही आप लोग पेसा कमा सकते हो और आप मेरा सेनल पर नए है तो पहले मेरा सेनल को subscribe करके बेल आकन प्रेस करके रखना क्यूंकि इस तरह का trending वीडियो आपको हर दिन मिलते रहेंगे तो आइए सलते हैं वीडियो स्टार करते हैं तो दोस्तो आप लोग यहाप पर देख सकते हो तो आप लोग को क्या करना है अगा दोस्तो आप लोग को आपका Chrome ब्राउजर ओपेन कर लेना ओपेन करने के बाद दोस्तो आप लोग यहाप पर सर्च करना है SetGPT SetGPT सर्च करने के बाद दोस्तो आप लोग फर्स्ट में जो भी आएगा उसको किलिक कर लेना किलिक करने के बाद दोस्तो आपके समने येवला option आएगा तो आप लोग यहाँ पर search करना है आप this topic पर वीडियो बनना साथ हो उस topic पर इसको search करना है तो मैं animals को उपर वीडियो बनांगा तो यहाँ पर animals लिखता हो animals story in Hindi in 100 words तो मैं जही से ही लिख रहा हूँ आप भी ऐसे ही लिखना फिर आपको search करना है search करने के बाद दोस्तों आप लोग यहाँ पर देख सकते हो story बनकर आ गया तो आप लोग क्या करना है दोस्तों आप लोग इसको copy कर लेना copy करने के बाद दोस्तों अभी आप लोग को क्या करना है आपका hots app में जाना है होटसाप में जाने के बाद आपको क्या करना है दूस्तों आपको यहाँ पर पेस्ट कर देना है पेस्ट करने के बाद फिर से आपको सैट जी पीटी पर सले जाना है फिर यहाँ पर आपको सर्च करना है create, create five image prompt of this story in Hindi यहाँ आपको सर्च करना है search करने के बाद दूस्तों देख सकते हो यहाँ पर prompt बन कर आ गया तो यहाँ से आप लोग एक एक करके सारे prompt यहाँ से copy कर लेना तो यहाँ से मैं prompt को copy कर लेते हूँ तो आप लोग यहाँ से में जैसे ही copy कर लेता हो आप यहाँ से ही एक एक करके copy कर लेना और आपका होट्चाप में पेस्ट कर देना ऐसे करके वा पर जितने भी प्रॉम्ट है सारे प्रॉम्ट एके करके होट्चाप पर पेस्ट कर देना पेस्ट करने के बाद जोस्तो फिर से आप लोग को क्या करना है आपका Chrome ब्राउजर में जाना है Chrome browser में जाने के बाद जोस्तों आपको यहाप पर search करना है Ideagram AI Ideagram AI search करने के बाद fast में जो भी आएगा उसको click कर लेना Click करने के बाद दोस्तों आपके समने इस प्रकर कर काएगा आपके समने अगर sign up का option आएगा तो आप लोग sign up कर लेना फिर आप लोग यहापर जो plus का option है plus पर click कर लेना Plus में click करने के बाद दोस्तों आपके समने इस प्रकर काएगा तो आप लोग को यहापर और एक prompt लिखना है यहापर लिखना है 3D animation style यह लिख के आपको यहापर एक dot दे देना है फिर आप लोग को क्या करना है दोस्तों फिर आप लोग को आपका होर्चाप में जाना है और आपने जो prompt यहापर paste किया था फास्ट प्रॉम्ट आप लोग को copy कर लेना है copy करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है यहापर paste कर देना है एसे करके आप लोग को पेस्ट कर देना है और यहाँ से जनेट डिक कर देना धोट पर थोड़ा टाइम यहाँ ठोट लेगा फिर आपका image यहाँ तो अवेट बेता आपकशा और अभागा देख सेकता हूं, यहाँ पर image बनकर चला आगया। तो आप लोग की आथे, जो भी image आपको पज़्ज़ आता है, वो image आप लोग हिए आथे copy कर लेना। मतलब इसको download कर लेना। आप लोग download करने के लिए image पर click करके रखना। तो यहाँ पर lockdown image का option है तो आप लोग download image पर click करदेना फिर आप लोग को क्या करना है दूस्तो back करदेना है बैक करने के बाद फिर से आप लोगो plus में click करने है इसको delete करनेे हूँ से delete करने के बाद दुसरा prompt जो है और नमर prompt जो है वो आप लोग को यहाँ पर होड़ साफ से फिर से पेस्ट कर देना जितने भी प्रॉम्ट है यहाँ पर पेस्ट करके घरके आप लोग इमेज को डाउनलोट कर लेना फिर आप लोग को क्या करना होगा दोस्तो फिर आप लोग को सर्च करना होगा Runway Runway आप लोग को सर्च करना होगा सर्च करने के बाद दोस्तों आपके समने First में जो है वो आप लोग को किलिक करना है किलिक करने के बाद दोस्तों आपके समने इस तरह का option हैगा तो आप लोग को Try Runway पर किलिक करना है Try Runway पर किलिक करने के बाद दोस्तो आपके समने लोग साइन आपका option आएगा तो आप लोग साइन आप कर लेना साइन आप करने के बाद दोस्तो यह आप पर देख सकते हो यह आप थोड़ा टाइम वेट करने पर आपको आपको नेटवर्क अगर अच्छा नहीं है तो फिर आप लोग को क्या करना है दोस्तों यहापर इसको काट कर देते हूँ फिर आप लोग को get start पर आप लोग को click करना है click करने के बाद दोस्तों आप लोग देख सकते हो आप लोग का अभी क्या करना है select from access यहापर आप लोग को click करना है क्लिक करने के बाद दोस्तों आप लोग को क्या करना है ड्रेग एंड ड्रोप फाइल यहाप पर आप लोग को क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपका डारेक्ली आपका गिलेर में सला जाएगा और जिस इमेज को आप लोग वासे डाउनलोड किया है ओओ इमेज आप लोग इस सेलेट कर लेना, सेलेट करने के बाद ओओ इमेज यहाँ पर चला आ गया, चला आयेगा तो आप लोगो फिर से क्या करना होगा दोस्तों, दोस्तों आप लोगो यहाँ पर इसको क्रूप कर लेना, क्रूप करने के बाद दोस्तों आप लोग देख स सकते हो तो आप लोग को यह पर ऑप्शनल का अप्शन आएगा तो डिस्क्राइब यॉर शॉर्ड व्यू इस तरह का एक अप्शन आएगा निसे तो आप लोग को क्या करना है यह आप पर पेस्ट कर देना है जो आपका फास्ट प्रोम है हुआ पर पेस्ट कर देना है और यह पर पेस्ट करने के बाद जनेयेट पर किलिक करने के बाद अगर नहीं होता है तो आप लोग को क्या करना है यहाँ पर क्लिक करने के बाद जो टाइमर है 10 सेकंड का टाइमर है आप लोगो यहाँ पर क्या करना है 5 सेकंड में लेने ना है फिर आप लोगो जनेट में क्लिक करना है जनेट में क्लिक करने के बाद दोस्तो यहाँ पर देख सकते हो जनेट होना स्टाट हो जाएगा तो यहाँ पर आप लोग को थोड़ा टाइम वेट करना परेगा तो दोस्तो देख सकते हो यहाँ पर जनेट हो गया तो जनेट होने के बाद दोस्तो देख सकते हो यहाँ पर कितनी असी तरह से जनेट हो गया दोस्तो कितना ओसम लग रहा यार तो दोस्तों आप लोग यहां से फिर से क्या करना है यहां से आप लोग डाउनलोड कर लेना तो डाउनलोड करने के बाद दोस्तों आप लोग क्या करना है फिर से बैक आजाना है और back आने के बाद फिर से आप लोग को क्या करना है दूसरा जो prompt है और दूसरा जो image है वह image मैंने पहले जएसे क्या है वहीछसे आप लोग दूसरा image को यहापर add कर लेना और दूसरा prompt को paste कर देना पेस्ट करने के बाद आप लोग क्या करना जनेट पर क्लिक कर देना और टाइमर को 5 सिकेंड में ले लेना फिर आप लोग जनेट में क्लिक कर देना जनेट हो जाएगा तो इस तरह से आप लोग सारा इमेज को जनेट कर लेना जनेट करने के बाद दोस्तों आप लोग को क्या करना है जो इमेज आप लोग जनेट किया है उसको बी अन एप से आप लोग को एटिंग करना परेगा अगर आपको बी अन एप से एटिंग करना नहीं आता है तो आप लोग कमेंट करना मैं उसका उपर एक वीडियो बनाऊंगा और अगर आपको वीडियो एटिंग करने में जनेट करने में कोई भी दिक्क्यत हो कोई भी प्रोब्लेम हो तो देख सकतो मेरा इन्स्टेग्राम आइडिये या पर आप लोग टेक्स करना मैं आपका सोलिशन जरूर देदूंगा तो आशके लिए मेरा वीडियो इतना ही था अगर वीडियो पसंद देतो जरूर